समिति बाड़मेर आदर्श विद्या मंदिरों के भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करती है। कक्षा पंचमी विषय संस्कृतम षष्ठ पाठ अहो विस्मरणशीलता सह और वीणा का प्रयोग करते हुए आज अपन इसका है वो अध्ययन करेंगे। सह वीणा प्रयोग में अक्सर सह नब्बे प्रतिशत तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है, परंतु कभी-कभी पंचमी विभक्ति प्रयोग भी होता है। इस पाठ में तृतीया विभक्ति प्रयोग सह वीणा के साथ बताया है, जिसका अपन पाठ के अंदर अध्ययन करेंगे। इस पाठ में दो मित्र भरत और प्रसाद के बीच में संवाद के माध्यम से सह वीणा का प्रयोग और वार्तालाप बताते हुए कहा गया है कि सबसे पहले भरत भरत नाम का भैया है, वह प्रसाद से बोलता है कि प्रसाद गृहे कोपि नास्ति किम, गृहे कोपि नास्ति किम, गृहे घर में सातवीं विभक्ति, कोपि कोई भी, नास्ति किम नहीं है क्या। अर्थात जब भरत उसके घर आता है प्रसाद के, तो किसी को घर में न देखकर वह कहता है प्रसाद गृहे कोपि नास्ति किम, घर में कोई नहीं है क्या। प्रसाद क्या उत्तर देता है? प्रसाद बोलता है घर में गृहे कोपि नास्ति है, घर में कोई नहीं है क्या। प्रसाद कहता अहम एक एव अस्मि, मैं अकेला ही हूँ। प्रसाद क्या कहता है? अहम एक एव अस्मि, मैं अकेला ही हूँ। पिता मित्रेण सह, मित्र शब्द में तृतीया विभक्ति सह के योग से, मित्रेण सह यानी मित्र के साथ, वाचनालयम गतवान यानी वाचनालय गए हैं। अर्थात मैं अकेला ही हूँ, पिता मित्र के साथ वाचनालय गए हैं। यहाँ हमको ध्यान ये देना है कि सह के कारण मित्र शब्द में तृतीया विभक्ति आई, मित्रेण, मित्रेण सह। कभी कभी प्रश्न आता है कि तृतीया विभक्ति किसके कारण आई है, तो कारण बताना होता है, तो कारण यहाँ सह है, यानी मित्र शब्द में तृतीया आने का कारण सह है और अर्थ होता है साथ, अर्थात पिता मित्र के साथ वाचनालय गए हैं।
माता, फिर प्रसाद कहता है, माता सीतया सह मंदिरम गतवती। सीता शब्द की तृतीया विभक्ति है सीतया, सीता। सीता शब्द की तृतीया सीतया। माता सीतया सह मंदिरम गतवती। माता सीता के साथ मंदिर गई है, सीता के साथ। कभी कभी आता है कि रेखांकित पद में, जैसे रेखांक सीता शब्द के नीचे रेखा की होती है और आता है कि रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है, तो रेखांकित पद में तृतीया विभक्ति है। और फिर उसके आने का कारण पूछते हैं, तो आने का कारण क्या है? सह के कारण या सह के योग में। तो सीता शब्द में तृतीया विभक्ति स के योग में आई है। हमको भी इस प्रकार का है वो ध्यान करना है। फिर है भगिनी रेखया सह आपणम गतवती, या रेखया, रेखा शब्द है, मूल शब्द है रेखा, इसका बना है रेखया, रेखा के साथ, रेखा के साथ, बहिन रेखा के साथ मंदिर गई है, बाजार गई है, सॉरी, बहिन रेखा के साथ बाजार गई है। तो यहाँ तृतीया विभक्ति आने का कारण है वो ये सह है। तो इस प्रकार है वो सह का प्रयोग हमेशा तृतीया विभक्ति के साथ होता है। और ऊपर देखेंगे तो मित्रेण सह, सीतया सह, रेखया सह इत्यादि शब्दों का प्रयोग है वो स के कारण तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। भरत दोबारा बोलता है, भरत कहता है गणपति कुत्र अस्ति। भरत कहता है गणपति कुत्र अस्ति। गणपति उसका प्रसाद का भाई है शायद, इसलिए वो कहता है गणपति कहाँ है, गणपति कहाँ है, कुत्र अस्ति कहाँ है। प्रसाद क्या जवाब देता है, स, स तत् पुल्लिंग, स यानी वह, वह कौन, गणपति के लिए आया है। वह अनिलेन सह, अनिलेन सह यानी अनिल के साथ, अनिलेन सह, अनिल शब्द है उस स के कारण इसमें तृतीया आई है, अनिलेन सह अनिल के साथ। इदानीम एव गतवान, इदानीम यानी इस समय अभी, गतवान गया अर्थात अभी गया है अनिल के साथ में, वह अनिल के साथ अभी गया है अर्थात अभी यहाँ गया है। भरत, तभी भरत क्या बोलता है, भरत बोलता है तस्य पादरक्षा, पादरक्षा कहते हैं चप्पल को, पदवेश, तस्य पादरक्षा तु यानी तो, अत्रेव अस्ति खलु अर्थात उसके चप्पल तो या पदवेश तो निश्चित ही यहीं पड़े हैं।
प्रसाद क्या कहता है? त्वरा कारणात्, त्वरा कारणात् अर्थात शीघ्रता के कारण, जल्दबाजी के कारण। आपके भी कोई दोस्त आता जल्दबाजी में कोई चीज भूले बिना जाते हो ना, ऐसे ही त्वरा कारणात् यानी शीघ्रता के कारण, जल्दबाजी के कारण। स यानी वह कौन? गणपति। पादरक्षया वीना, देखो वीणा के प्रयोग में भी तृतीया आई है। पादरक्षा शब्द है, पादरक्षा शब्द की तृतीया विभक्ति पादरक्षया बना, यानी पादरक्षया विना यानी पदवेश के बिना, एव यानी ही, गतवान यानी गया, अर्थात वह शीघ्रता के कारण या जल्दबाजी के कारण बिना पदवेश ही चला गया। तो इस प्रकार सह और वीणा प्रयोग में तृतीया विभक्ति आती है। प्रश्न पूछते हैं कि जैसे राम सीतया सह, तो राम सीतया सह, सीतया में तृतीया है, सह के योग में आई है, ऐसे ही इनका प्रयोग हुआ है। प्रथम दो अंतर थे, इनके कुछ कठिन शब्द अपन देखेंगे। तो कठिन शब्दों में को अपि कोई भी, नास्ति है, एव ही, अस्मि हूँ, सह साथ, वीणा के बिना, आपणम बाजार, पादरक्षा चप्पल या पदवेश, त्वरा कारणात् यानी शीघ्रता के कारण या जल्दबाजी में। तो ये इसके प्रमुख कठिन शब्द है जो अपने प्रथम दो अंतरों में आए हैं। और प्रथम दो अंतरों में कुछ संधि विच्छेद, संधि युक्त शब्द आए हैं। को अपि, क धन अपि, नास्ति न धन अस्ति, इदानीम धन एव, इदानीमेव, इदानीम धन एव, अत्रेव, अत्रेव का संधि विच्छेद है अत्र धन एव। तो ये इस पाठ में आए हुए कुछ प्रमुख संधि युक्त शब्द थे जिनका संधि विच्छेद अपन ने किया। यहाँ सह विना प्रयोग के बारे में जान लीजिए एक बार कि सह और विना, सह यानी साथ, विना यानी के बिना, सह विना के प्रयोग में नब्बे प्रतिशत तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है, परंतु कभी-कभी पंचमी विभक्ति का भी प्रयोग होता है। सौ परसेंट नहीं मानना, कुछ ऐसे शब्द होते हैं जहां पंचमी विभक्ति के प्रयोग में भी सह का प्रयोग और विना का प्रयोग होता है। अपन कुछ यहाँ उदाहरण देखेंगे। सीता रामेण सह वनम गतवती। अब परीक्षा में प्रश्न क्या आएगा? परीक्षा में प्रश्न लिखा होगा कि सीता रामेण सह वनम गतवती, रामेण सह के नीचे अंडरलाइन होगी, यहाँ यहाँ अंडरलाइन, रामेण शब्द के नीचे अंडरलाइन होगी, और पूछेगा कि रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है।
और आने का कारण क्या है? तो हमको रेखांकित पद में तो क्या लिखना है? तृतीया विभक्ति। और किस कारण से आई है? सह के कारण। सह के कारण। ऐसे ही सुशीला सुशीला भगिन्या सह मंदिरम गतवती। भगिन्या शब्द में रेखांक खींची होगी होगी। अर्थात पूछेगा रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है? तो रेखांकित पद में तृतीया विभक्ति है और आने का कारण सह सह के योग में या सह के कारण लिखना है। मीन मीन कहते हैं मछली को। जलेन विना न जीवती, जलेन। जलम शब्द होता है, जलम शब्द का ये तृतीया है जलम की, जलेन। तो वीना के योग में, जलेन किसके योग में आया है या किस कारण से आया है? वीना के योग में, वीना के कारण तृतीया है। जलेन वीना, मीन जलेन वीना न जीवती, अर्थात मछली जल के बिना नहीं जीती है। विद्या विना पुरुष न शोभते। रेखांकित पद होगा आपके ये रे विद्या, ये मूल शब्द विद्या है, विद्या विद्या का तृतीया विभक्ति विद्या बना, विद्या विना पुरुष न शोभते, यानी जिस पुरुष के पास में विद्या नहीं है, ज्ञान नहीं है, वह शोभा नहीं देता है। एक श्लोक में भी आया है कि विद्या के बिना आदमी है वो पलाश के फूल की तरह है जो कभी सुगंध नहीं देता। रूप यौवन कुल संभवा विशाल कुल संभवा निर्गंध निर्गंध किंसु का ऐसा करके श्लोक है ना, उसके अनुसार ये है कि विद्या के बिना पुरुष की शोभा नहीं है। अर्थात विद्या एक मनुष्य के लिए गहना है, आभूषण का काम करती है। तो हम लोगों को है वो इस प्रकार स और वीणा का प्रयोग करते हुए कुछ गृह कार्य में भी आगे आपको बताया हुआ है, उनको आपको करना है। जैसे देखिए, इसको प्रश्न को आपको करना है, एक बार मैं समझा देता हूँ कि अधोलिखित सहायक पदानाम उपयोगी वाक्य रचयतु, अर्थात नीचे लिखे हुए सहायक शब्द है उनका प्रयोग करते हुए, उनका उपयोग लेते हुए हमको करना है। जैसे उदाहरण में दिया है राम, रावण, युद्धम, तीन शब्द है, राम, रावण और युद्ध। अब इनका प्रयोग करते हुए अपन ने वाक्य प्रयोग किया तो राम रावणेन सह, रावण शब्द में कौन सी विभक्ति लग गई? रावणेन सह। क्यों लगी? सह के कारण। युद्धम यानी युद्ध कृतवान किया, अर्थात राम ने रावण के साथ युद्ध किया। राम ने रावण के साथ युद्ध किया। तो आपको भी या राम शब्द की तृतीया, राधा की तृतीया, सिंह की तृतीया, मित्र शब्द की तृतीया, भगिनी, अनुजा, फलम और कुंती, इस प्रकार इनकी तृतीया विभक्ति प्रयोग करके सह जोड़कर आपको भी ये गृह कार्य में करना है। जैसे एक पहला मैं बता देता हूँ आपको, नंबर एक, तीन शब्द देखिए पहले, सीता राम वनम, इसका बनेगा सीता, राम शब्द की तृतीया रामेण, सीता रामेण, रामेण के साथ में स आएगा, रामेण सह वनम गतवती, सीता राम के साथ वन में गई, जंगल में गई। ऐसे ही आपको भी इनके बाकी बनाने, जैसे कृष्ण राधा नृत्यम, सोचो इसका क्या बनेगा। तो रेखांकित पद जो मैंने दे रखे हैं इनकी तृतीया विभक्ति। अब राधा आकारांत है, तृतीया वैसे बनेगी जो पीछे अपने आया था पादरक्षा, सीता सीतया, पादरक्षया, ऐसी राधया बनेगा। तो कृष्ण राधया सह नृत्यम, कृष्ण राधया सह नृत्यम कृतवान, किया, कृतवान ये। तो शेष शब्द है वो आपको करने, जैसे भरत सिंहेन सह क्रीड़ा कृतवान, भरत ने सिंह के साथ में क्रीड़ा किया अर्थात खेले। सुशील मित्रेण सह संभाषणं कृतवान, माता भगिन्या सह मंदिरं गतवती, माता भगिन्या सह मंदिरं गतवती, भगिन्या। भ्रातः अनुजया सह विद्यालयं, भाई अनुजया यानी अनुज कहते हैं छोटे को, छोटे के साथ में विद्यालय जाता है। अजय फलेन सह दुग्धम पीतवान, अजय ने फल के साथ दूध पिया। और युधिष्ठिरः कुंत्याः सह वनम गतवान, युधिष्ठिर कुंती के साथ वन में गए। तो इस प्रकार आपको है वो ये प्रश्न सारे गृह कार्य में करने हैं। अगले वीडियो में आपको और कुछ जानकारियाँ देंगे।